फ्रेंड्स, Bihar daroga की नोटिफिकेशंस आ चुका है। अगर आप Bihar daroga के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगर आप बिहार के निवासी हैं और अगर आप इंडिया के निवासी हैं तो ये फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि Bihar daroga से रिलेटेड जितने भी डिटेल्स हैं, सिलेबस क्या है, पेपर क्या है, फॉर्म का लास्ट डेट स्टार्टिंग क्या है, सारे कितनी रिक्वायरमेंट टोटल आई है, सारे बात आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी जाके आपको एक एक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि फॉर्म का लास्ट डेट कब होगा, फ़ी कितना होगा, कौन से क्या, जितने भी डिटेल्स हैं, सिलेबस फुल डिटेल्स आपको मात्र एक वीडियो में मैं देने वाला हूँ। फॉर्म स्टार्ट लिंक एक्टिवेट कब से होगा, कौन सी इसकी वेबसाइट्स होगी, सारी अपडेट दूंगा इस वीडियो में। वीडियो को इन तक देखिएगा और Bihar daroga के अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो वीडियो को इन तक देखिएगा और उन दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा जो Bihar daroga की तैयारी कर रहे हैं कि वो भी जान सके इसके डिटेल्स के बारे में। और जितने भी हमारे दोस्त नए हमारे चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें, जिससे आपको क्या होगा, इसके रिलेटेड जो भी और, और डिटेल्स आएगी आप मेरे चैनल पे जान सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में क्या है, ये जो बिल्कुल आपको देख पा रहे होंगे वीडियो में भी, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशंस है जो Bihar daroga का आया है 30 सितंबर को। आज 2 अक्टूबर को वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो बनाने में लेट हो गया कुछ कारणवश, फिर भी मैं लेट आया हूँ लेकिन दुरुस्त होकर के आया हूँ। पर पहले बता दूँ, फॉर्म भरने की डेट का जो लिंक है अभी एक्टिवेट नहीं किया गया है। लिंक एक्टिवेट कब होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। फॉर्म भरने की जो लास्ट तिथि रखा गया है वो 5/11, मतलब कि 5 नवंबर, आज 2 अक्टूबर को मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। 2 अक्टूबर को जी गांधी जयंती है आज के दिन। आप सभी को महात्मा गांधी की जो जयंती है सबकी सबको आभार। आप लोग हमारे टीम की तरफ से आप लोग अच्छे तरीके से सेलिब्रेट कीजिए महात्मा गांधी की जयंती है उसको। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए करते हैं। जो मैंने कहा था फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 5/11 है और इसमें टोटल जो रिक्वायरमेंट है वो 1275 है, यानी 1275 पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट निकाली गई है। जो विज्ञापन संख्या है 02/2023 के थ्रू ये जारी किया गया है। फॉर्म जो होगा ऑनलाइन भरा जाएगा। लिंक जो एक्टिवेट होगा 5/10, आज मैं वीडियो बना रहा हूँ 2 अक्टूबर को, 5/10 यानी 5 अक्टूबर को इसकी लिंक एक्टिवेट कर दी जाएगी। जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होगा, एक और मैं छोटा सा वीडियो लाऊंगा कैसे उस फॉर्म को फिलअप करना है। बाकी थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे भी डाल दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। चलिए, जब मैंने बताई दिया, फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन ही भरा जाएगा, ऑफलाइन भरा नहीं जाएगा, राइट। और भी बहुत सारे इसमें रिक्त पदे हैं जो डिटेल्स में दिया गया है। फॉर्म भरने के वीडियो, वीडियो देखेंगे ही, फॉर्म भरने के पहले एक बार इस नोटिफिकेशंस को ज़रूर पढ़ लें और इस जो पीडीएफ है उसका भी मैं लिंक आपको डाल दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं। और इसकी जो official websites है वो भी मैं आपको डाल दूंगा, वहां से भी आप डिटेल जानकारी ले सकते हैं। बाकी वीडियो में बने रहिएगा, सारे डिटेल आपको मिलता चलेगा, ठीक है।
अब आते हैं आखिर ये फॉर्म फिलअप करेगा कौन। ये फॉर्म उसके लिए है जो इंडियन है, जो इंडिया के निवासी हैं, चाहे वो पुरुष हो, चाहे वो महिला हो या ट्रांसजेंडर हो, वो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशंस क्या होगी, यानी कि अगस्त आपका 1 अगस्त तक आपका ग्रेजुएशन फाइनल होना चाहिए। उम्र क्या होनी चाहिए, 1 अगस्त तक आपकी उम्र मिनिमम, मिनिमम 20 एज होनी चाहिए, मिनिमम ट्वेंटीज़ किसी भी कैटेगरी का आप हो, या तो ओबीसी के हो, जनरल के हो, लेडीज़ हो, महिलाएं हो, सबके लिए है कि आपको मिनिमम कम से कम 20 साल एज होनी चाहिए। और 1 अगस्त के पह-, 1 अगस्त तक आपको 20 साल पूरा भी हो जाना चाहिए। बाकी जो मैक्सिमम एज है वो आपको दिख रहा होगा। अगर आप जनरल से में आते हैं तो मैक्सिमम एज 37 है। अगर आप महिला हैं तो आपकी मैक्सिमम एज 40 होगी। अगर आप ओबीसी ईबीसी में हैं आपकी मैक्सिमम एज 40 होगी। अगर आप एससी एसटी में आते हैं या ट्रांसजेंडर में आते हैं तो आपकी मैक्सिमम एज 42 एज होगी, राइट। यहाँ तक आपको कोई डाउट्स नहीं होना। अगर कोई डाउट्स रहता भी है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, आपकी मैं पूरी हेल्प करूँगा, ठीक है। अब बात करता हूँ आपकी जो फिजिकल है उसके लिए क्या-क्या मापदंड होना चाहिए। फिजिकल के लिए हाइट होनी चाहिए, जनरल में आप हैं या ओबीसी में है, आप पुरुष हैं तो आपको 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। कितनी? 165 किसके लिए? फीमेल। कौन से फीमेल के लिए? जनरल और जो पिछड़े वर्ग में आते हैं उनके लिए, ओबीसी में आते हैं। जो अत्यंत पिछड़ी वर्ग में है उसको हम ईबीसी बोलते हैं या बीसी वन बोलते हैं, उसको हम, उसमें आपको 160 होनी चाहिए, राइट। एससी एसटी जो पुरुष हैं, जो एससी एसटी पुरुष में है उनकी एज 160 होनी चाहिए। और सभी वर्ग के महिलाओं के लिए जो भी लेडीज़ हैं, चाहे वो जनरल में आते हैं, चाहे ओबीसी में आते हो, चाहे एससी में हो, चाहे एसटी में हो, उनका 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीना चेस्ट की जो है बिना फुलाए 81 सेंटीमीटर होना चाहिए, फुलाकर 86 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। और देखिए एससी एसटी के जो लोग हैं बिना फुलाए 79 और फुलाकर 84 होनी चाहिए, है ना। और अगर महिलाओं के लिए सीना के लिए कोई मापी नहीं होगी, बिल्कुल सही है। वजन आपको, आप किसी भी वर्ग के महिलाएं हों तो आपकी वजन कम से कम 48 होनी चाहिए। 48 से कम अगर आप, आपकी वेट है, अब लेडीज़ हैं तो ये आपके लिए फिजिकल क्वालिफाई नहीं करेगी, इसलिए 48 में वेट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, ट्रांसजेंडर के लिए शारीरिक मापदंड पिछड़े वर्ग महिलाओं के समान समान होगी, जो पिछड़े वर्ग का है उसी के अकॉर्डिंग होगा। चलिए, और अब आपकी नियुक्ति कैसे होगी, कैसे होगी? आप उसके लिए आपको रिटन एग्जाम देना पड़ेगा, पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 मतलब कि प्री होगा, प्री में 100 क्वेश्चंस होंगे 200 नंबर के, दो घंटे के पेपर होंगे, उसमें से आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं। मतलब कि दो सौ में से अबाउट लगभग सिक्सटी प्लस सिक्सटी नंबर लाने ही लाने हैं, तब जाके आप प्री क्वालिफाई कीजिएगा। और प्री में से आपको कितने बच्चे क्वालिफाई होंगे, बोला गया है कि जितनी वैकेंसी है उसका बीस परसेंट, टोटल वैकेंसी कितनी थी, लग बारह सौ प्लस है, बारह सौ पचहत्तर का है, उसका बीस गुना कर दीजिएगा, जितना होगा उतनी आपको रिक्वायरमेंट मिलेगी। कैसे पता चलेगा मैं बताता हूँ आपको, देखिएगा एक मिनट। टोटल वैकेंसी कितनी है बारह सौ पचहत्तर, इसका बीस गुना गुना कर दीजिएगा, दस चौदह एक पंद्रह चौबीस एक पच्चीस, यानी लगभग पच्चीस हज़ार लोग जो प्री देंगे उस प्री में से पच्चीस हज़ार से ऊपर बच्चों को क्वालिफाई किया जाएगा मेंस के लिए। जैसे मैंने आपको बोला कि पेपर वन होगा, पेपर टू होगा। पेपर वन में जो प्री होगा उसमें आपको लगभग थर्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य है, तभी जाकर आप मेंस के लिए क्वालिफाई होंगे। मेंस में क्वालिफाई करने के लिए कितने थर्टी परसेंट मार्क्स चाहिए, उसमें से लगभग पच्चीस हज़ार से प्लस लोगों को क्वालिफाई किया जाएगा मेंस के पेपर के लिए। अब सेकंड पेपर में क्या है, प्रारंभिक पेपर में, उसमें भी दो पेपर होंगे। पहला क्या होगा, पहला क्या होगा, उसमें दो सौ नंबर के हिंदी होंगे, सामान्य हिंदी। उस सामान्य हिंदी दो घंटे के पेपर होगा, उसमें सौ प्रश्न होंगे दो सौ अंकों की, उसमें से भी तीस परसेंट आपको अंक लाना है, अनिवार्य होना होगा। इसका जो नंबर होगा वो आपको ऐड नहीं किया जाएगा, आपको जो मेरिट बनेगा उसमें ऐड किया हुआ नहीं जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, इसी में जो द्वितीय पत्र होगा, मेंस के में दो पत्र हैं, एक हिंदी का, एक दूसरा और क्या है, उसमें आपका सामान्य अध्ययन होगा, सामान्य विज्ञान होगा, नागरिक शास्त्र होगा, इतिहास होगा, भारतीय भूगोल, गणित, जो भी और रीजनिंग वगैरह भी होंगे, वो भी आपके दो सौ मार्क्स के होंगे। टोटल सौ प्रश्न होंगे, ये भी दो घंटे होंगे। मतलब कि प्री दो घंटे के, दो घंटे के आपका हिंदी के पेपर हो गए, दो घंटे टोटल यानी छः घंटे का आपका पेपर होगा। प्री क्वालिफाई करने के बाद आपका मेंस होगा, ठीक है। आइए अब दोनों चरण में प्री में भी मेंस में भी आपको ज़ीरो पॉइंट टू मार्क्स काटा जाएगा। मतलब क्या है, आप गलत करोगे, एक क्वेश्चन गलत, आपको ज़ीरो पॉइंट टू नंबर कट जाएगा निगेटिव मार्क्सिंग के लिए, ठीक है, दोनों में, प्री में भी और मेंस में भी। अब देखिए मेंस, मेंस में मान लीजिए पच्चीस सौ लोग क्वालिफाई हो गए, अब जितनी रिक्वायरमेंट है उसका छः गुना, मतलब बारह सौ पचहत्तर है तो गुने का छः करिए तो लगभग बहत्तर सौ लोग सिलेक्ट किए जाएंगे मेंस में से। जो मेंस जो प्री तो दे दिए, प्री प्री जितने लोग प्री देंगे उसमें से लगभग पच्चीस हज़ार लोग क्वालिफाई सेलेक्ट किए जाएंगे मेंस के लिए। आज मेंस जो देंगे पच्चीस हज़ार से प्लस लोग, उसमें से मात्र लगभग बहत्तर सौ के आसपास उनको फिजिकल के लिए सिलेक्ट किया जाएगा। मतलब कि तृतीय तीन, पहला प्री, फिर मेंस और फिर फिजिकल। तो मतलब कि फिजिकल के लिए लगभग बहत्तर सौ स्टूडेंट्स जो होंगे उनको सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। अब आइए दौड़, फिजिकल में दौड़ होगी वो लगभग वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की होगी।
मतलब होगी लगभग क्या 1.6 किलोमीटर की दौड़ होगी पुरुष के लिए। अधिकतम समय आपको 6 मिनट 30 सेकेंड दिया जाएगा दौड़ने के लिए। अगर आप नहीं दौड़ते हैं तो आप असफल हो जाएंगे। महिला आप हैं तो आपको 1 किलोमीटर दौड़ना है 6 मिनट में, ठीक है, राइट। अब और जंप, हाई जंप जो जो अगर पुरुष में है तो आपको 4 फीट जंप करना है और 3 फीट करना है आपको महिलाओं के लिए। इससे कम होगा तो नहीं होगा। लंबी कूद, एक तो हाई जंप, एक होता है लॉन्ग, एक होता है हाई जंप, एक होता है एक उछलना है, कूदना है, दोनों में क्या है आपको 12 फीट आपको लॉन्ग जंप लेना है, है ना। महिलाओं के लिए 9 फीट है। गोला फेंकना है 16 पाउंड का, है ना। ये सब तो आप बिल्कुल नॉर्मल जो मैंने आपको बता ही दिया, बिल्कुल डिटेल्स में बता रहा हूँ आपको। वीडियोस को, वीडियो थोड़ा लंबा भी हो सकता है, वीडियो को इंटर देखिएगा, आपको समझ में आना चाहिए। अब देखिए जो 1275 जो टोटल पोस्ट है उसको बांटा गया कैटेगरी में। जो अनुसूचित जाति में है उसमें 275 वैकेंसीज रखे गए हैं और जो अनुसूचित जनजाति उसमें 16 है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में 238 है, पिछड़ा वर्ग में 107 है। मतलब 1275 जो पोस्ट है उसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है, कौन से कास्ट के लिए कितने कितने पोस्ट अप्लाई किए जाएंगे। अब देखिए जैसे अनुसूचित जाति में 275 लोग हैं और उसमें से 275 में से भी क्या है, महिलाओं के लिए 66 पोस्ट बिल्कुल फिक्स कर दिया गया है। जैसे कि देखिए पिछड़ा वर्ग में टोटल 107 पोस्ट है, उसमें से 107 में से भी 36 जो पोस्ट है वो महिलाओं के लिए रख दिया गया है। मतलब टोटल देखा जाए तो 368 जो पोस्ट है महिलाओं के लिए आरक्षित है 1275 सीट में से। 1275 में से 368 सीट जो है वो महिलाओं के लिए फिक्स कर दिया गया है, ठीक है। तो बिल्कुल कैटेगरी वाइज है, देख सकते हैं आप लोग भी। अब बाकी तो ये सब तो नॉर्मल नोटिफिकेशन है, सब जानते ही हैं। बाकी फॉर्म फिलअप करने के पहले एक बार आप जरूर इस नोटिफिकेशन पूरा करना। ये मैं बता ही दिया हूँ अभी कि फॉर्म भरना 5 अक्टूबर से शुरू होगा और एंड जो होगा 5/11 को, मतलब कि 5 अक्टूबर को शुरू होगा और पाँच ग्यारह, पाँच दस से स्टार्ट, पाँच ग्यारह से ख़त्म होगा। इसका official website है जो कि इसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी लिंक से आप फॉर्म को ऑनलाइन करेंगे। ऑनलाइन भी दो तरीके का, पहले आपको करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जरूर चाहिए। अब चलते हैं शुल्क क्या होगा, फॉर्म भरने के जो जो शुल्क होगा वो क्या है, क्या चार्ज लिया जाएगा फॉर्म भरने के लिए, उसके ऊपर मैं एक चर्चा करता हूँ।